यह वाशिंग मशिन है LG की टॉप लोड इनमेटर मुदल 6.2 kg इसके अंदर पिशू यह आ रहा है कि अगर हम कोई भी मौड सिलेक्ट करते हैं पानी भरने के लिए तो इसके अंदर कंटिन्यू पानी ड्रेन आउट होता है और ड्रेन आउट का जब उन्हें पाल्ट ट्रेस कर इसका तो इसके अंदर पिशू यह है कि ड्रेन मोटर जो है इसकी वह खराब हो गी है और रिवर्स नहीं आ रही तो यह जगा पर जाकी टिक जा रही है लोग हो जाती है जबकि हमने इसको अभी कोई सप्लाइव गएरा कुछ नहीं दिए हैं सो अभी हम ड्रेन मोटर को रि है जो एक बार में कर लेता हूं देन चेक करो को चेंज करने से पहले हमें कवर खोलना होगा इस कवर को सिंप्लियम की तरह उठाएंगे तो यहांसे लोग करके यह निकल जाएगा अब यह इसकी डेन मोटर है डेन मोटरों खोलने के लिए इस पर तीन पेच होते हैं एक यह यहां पर लोग होता है इसको हल्का सब्रेस करेंगे तो यह बाहर निकले है इसको मापरे निकाल नेता है कि इना के तूप करता है इसको पीछ खोल देता हूं ताकि मोटर बाहर आजये कि यह अभी आप देख सकते हैं कि हम नहीं इसके तीनों पेच उपन कर दिया है अब हमोटर को एलका सा पुल करेंगे लोक से बाहर आ जाए और हम इसको यहां पे लोक है से बाहर निकाल लेंगे इसको पहर बहार निकाल लिए इस बिए ट्राव है यहां पिसके अंदर लोक होता आपको दिख रहा होगा इस लोक के अंदर जाके इसका यह बूग लोक सेट हो जाएगा डेंड मोटर का और अंदर जाके सेट हो जाएगा चलिए मैं दूसरी मोटर लगा लेता हूं दैनमार के कंटीनू करते हूं हूं है करे भी इस बात का खास ध्यान रखेंगे जब हम ली मोटर वो सेट करेंगे कि यह जो लोग है गीम पर इसके बीच में और फ्री हो जैसे यह भी फ्री आ है कई भार की वह यहीं यह टक जाता है उसके वह यहाँ से भीशो हो आते हैं आप गभी आप देख सकते हैं मोटर को सेट करते हैं पेश लगा के itagen हम इसके अंदर फोनी परेश्ट में है यहां पर चीक है आफ समय आप एचिक है उए इस ओक्षकर लगा देगे में कवर लगाने के लिए इसको लोओ इसको लाम सा के टोप कैसे पुछ करेंगे तो यह अपनी जगा पर जाके सेट हो जाएगा अब हम मशीन को सिरी पूजिशन में लाएंगे उसका पैक कब चला के चेक करेंगे अभी आप देख सकते हैं मशीन को स्पिनिंग मोड में लगा दिया है कमाने यहां से दे दिया है अब यह मोटर पूरी कूल हो पूरी की पूरी ओपन भी हो रही है और क्लोज भी हो रही है अब हम लोग इसको स्टार्ट होने का वेट करेंगे कि एक बार यह स्टार्ट हो जाए है कि ड्रम गुमना शुरू हो जाए है अब आप देख सकते हैं ड्रम गुमना शुरू हो चुका है अब हम इसके अंतर एक बार पानी डाल के भी चेक करेंगे कि मशीन जो वोशीन पूरी पूर्पर कर रही है या नहीं कर रही है अब मसीन को स्टार्ट करेंगा पानी के लिए पानी आना स्टार्ट हो चुका है तो अब पानी बदने का पुरुपर पुरा बेट करेंगे एक बार पानी बच्छा इसके अंतर दन मैं चनम आगे चेक करेंगे कि अब प्रोपर मशिन वर्च खर लिए वह रशी यह निकले कि जो कस्टोमर का इशू था पंटेनियूज भी पानी निकलने का वह भी रिजवर्व हो चुका है मशिन ने पानी भी बहुत आप देख सकते हैं मशिन ने वाशिंग स्टार्ट कर दिया और जो कस्टेन मोटर के विए से इशू आ रहा था कंटीनूज भी पानी रे आउप होने का पोटे इशू नहीं है अब हम एक बार प मशिन प्रॉपर स्पिन कर रही है या नहीं कर रही है कि अब है कि अब है कि अब देख सकते हैं मेशिन को पानी है वा पूरा हुपरा डेन आउट हो चुका है अभी जो मशिन हाँ हमारी स्पिनिंग के लिए स्पिनिंग करना शुरू कर दिया है तो इसके अंदर जो इशू था वो रिजॉल्फ हो गया है चलिए वीडियो में अच्छा हो जानको लाइक कीजिए सब्स्क्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में